हेलो फ्रेंड, मैं सुधा सिंह, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं फिर से कुछ नए किचन के tips and tricks लेके आई हूँ। तो आज के tips and tricks बहुत ही अलग है और बहुत ही हेल्पफुल है हर हाउसवाइफ के लिए। तो वीडियो पूरा लास्ट तक देखिएगा और वीडियो अगर पसंद आएगी तो लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि कोई भी वीडियो डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन तुरंत आपको मिल जाए। किचन के काम तो हम सभी लोग करते हैं, लेकिन कुछ जैसे काम करने के तरीका एक होता है ना कि अच्छे तरीका से कोई भी काम करिए तो थोड़ा जल्दी भी हो जाता है और बहुत बढ़िया से हो जाता है। तो अगर वो पता चल जाए तो हम उसी तरह से किया करें। तो उसके लिए सबसे पहला है कि इस तरह के जो बाज़ार में कुछ भी हम लोग ख़रीदारी करते हैं ना, तो इस तरह से जो बैग मिलता है तो ये देखने में इतना अच्छा होता है और इतना मजबूत भी होता है ना कि इसको फेंकने का मन नहीं करता है। तो अभी देखिए एक बैग ले लिए हैं और उसमें इस तरह से सर्कल का निशान बना के इसको अंदर से बस एक कट लगा देंगे और उसके बाद बाहर से गोल पूरा अच्छे से काट लेंगे इसको। तो अभी देखिए कट लगा दिए हैं और अच्छे से सर्कल में इसको काट लेंगे। आप चाहें तो इसको स्क्वायर में भी काट लें, कोई भी शेप में काट लें जिससे देखने में अच्छा लगे और जो यूज़ करना चाहते हैं वो भी हो जाए। तो अभी इस तरह से कट लगा लिए हैं। इसमें करेंगे में जो भी घर में जैसे पन्नी होती है ना, जब हम लोग सामान मंगाते हैं तो इस तरह की पन्नी बहुत सारी हो जाती है और इसको इस तरह से रखे रहिए तो जगह भी बहुत ज़्यादा छेकता है और अच्छा भी नहीं लगता देखने में, जैसे पूरा किचन बिखरा बिखरा टाइप का लगता है। तो उसको है कि इसमें इस तरह से डाल दीजिए और डालने के बाद इसका मेन है देखिए जो सर्कल का निशान लगाए हैं उससे क्या है कि जब भी आपको कोई भी पन्नी की ज़रूरत होगी ना तो उसमें से एक एक करके आप इस तरह से देखिए निकाल लिए तो इससे आसानी से निकल भी जाएगा और देखने में भी अच्छा लग रहा है। इस तरह से आप करके रखें तो देखिए कितना बढ़िया से एक एक करके पन्नी निकल भी रहा है और इसको इस तरह से करके कहीं भी आप टांग के रख दीजिए तो देखने में भी अच्छा लगेगा और एक यूज़ भी हो गया। और नेक्स्ट tips बहुत ही यूज़फुल है, ये आप अपने किचन में मतलब जो भी होता है ना, जो चीज़ें हम लोग फेंक देते हैं उससे अगर कुछ बहुत ही बढ़िया बन जाए तो बहुत खुशी भी होती है और लगता है कि मतलब ये पहले पता होता। तो अभी देखिए ये इस तरह की कोई भी बॉटल ले लेनी है या अगर आपके पास स्प्रे वाली बॉटल है तो आप उसी को ले लीजिए, उसमें इस तरह से करने की ज़रूरत नहीं है। तो अभी देखिए इस बॉटल का ढक्कन में इस तरह से चाकू को गर्म करके होल कर लिए हैं।
तो मेरे पास इस तरह की स्प्रे वाली बॉटल है तो उसमें दूसरी दूसरी चीज़ बना के रखे हैं, घोल अलग अलग का है तो इसके लिए मैं इसी में बना ले रही हूँ। तो अभी इसका ये होल करके रख दिए और मेन इसमें क्या डालना है वो देखिए। तो चावल तो हम सभी के घर में बनता है, किसी के घर में रेगुलर बनता है, किसी के यहाँ दोनों टाइम बनता है और किसी के यहाँ रहता है कि एक दो दिन बीच करके बनता है, लेकिन बनता तो सभी के घर में है। और उसका जो चावल जब बनता है ना तो उसका जो चावल धोते हैं तो उसका पानी जो होता है वो हम फेंक देते हैं। और उसका पानी अगर आप मतलब ऐसे भी इस बॉटल में करके मतलब ये नहीं बनाना चाहते तो उसका पानी आप गमले में डालिए, तो कोई भी मतलब उसके लिए भी बहुत बढ़िया होता है। मैं अभी आज आपको क्लीनिंग के लिए ये बना के दिखाऊंगी। तो अभी देखिए चावल को ले लिए हैं और उसमें हार्पिक का कमाल देखिएगा। तो अभी आप सोच रहे होंगे कि चावल से हार्पिक से क्या लेना देना है, लेकिन बहुत ही यूज़फुल है। अभी चावल को धो लेंगे और धोने में जो पहला पानी होता है ना उसको फेंकेंगे नहीं, पहले पानी को अच्छे से चावल को धोने के बाद अभी देखिए इसका पानी। और इस तरह के कोई भी प्लास्टिक के बॉटल कटोरी में मतलब किसी भी प्लास्टिक के बर्तन में लेंगे, क्योंकि इसमें जो यूज़ कर रहे हैं ना तो उससे क्या रहता है कि हार्पिक का जो यूज़ में यूज़ होगा तो ये हार्पिक के स्टील का जो भी कटोरी या चम्मच आप जो भी यूज़ करिए ना तो वो काला पड़ जाता है। तो इसलिए प्लास्टिक का यूज़ करिए। प्लास्टिक क्लीनिंग के लिए हार्पिक बहुत बढ़िया रहता है, तो उसमें ख़राब नहीं होगा। अभी थोड़ा सा उसमें बस हार्पिक डाल दिए हैं और इस तरह के बेकार मतलब जो भी टूथब्रश होते हैं ना उसको लेके अच्छे से मिला लिए हैं। अब इस पानी को इस तरह के बॉटल में करके और एक बार इस तरह से आप बना के रख लीजिए तो कई दिनों तक क्लीनिंग के लिए काम आता है। अभी देखिए किचन में जो टाइल्स होती है ना तो जो बेसिंग सिंक के पास जो होती है उसमें जो साबुन का बार बार हम लोग यूज़ करते हैं ना, बार बार पानी और साबुन जो पड़ता है तो उसमें देख मतलब बहुत खुरदुरा टाइप का और हो जाता है। तो इस पानी से आप साफ़ करेंगे ना तो बहुत ही अच्छे से क्लीन हो जाएगा। तभी देखिए पूरे टाइल्स पे अच्छे से वहाँ का एरिया थोड़ा सा अजीब रफ़ टाइप का हो जाता है, जहाँ बार बार साबुन हो जाए, पानी जो सूखता है ना उसके वजह से। तो इस तरह से उस मतलब ये चावल का पानी जो है बहुत ही काम का है। क्लीन करिए तो देखिए अभी पानी से इसको धो के भी आपको सामने क्लीन करके दिखा रहे हैं, बहुत ही बढ़िया से इस तरह से क्लीन हो जाता है। तो है ना ये काम की चीज़। और नेक्स्ट tips है नमक को लेके। नमक का रहता है ना कि नमक में कभी भी स्टील का चम्मच नहीं डालें, आ, मतलब आपके पास प्लास्टिक का चम्मच हो या कोई भी मतलब प्लास्टिक का इस तरह से मिलता है ना जो उसको डाल दें। स्टील का चम्मच का रहता है ना कि नमक में जो मॉइस्चर होता है ना तो उससे धीरे धीरे जो स्टील रहता है तो उसमें मिलावट तो रहती है और स्टील में रहता है कि धीरे धीरे वो गलने लगता है और गलेगा तो नमक में वो जाएगा, अगर चम्मच उसी में डाले हैं तो और वो हमारे शरीर में जाएगा तो जो हमारे शरीर के लिए बहुत नुकसान करेगा। देखिए अभी आपको इस तरह से दिखा रहे हैं, इस तरह के जार में देखिए कैसे इस तरह से जंग लग के टूट रहा है। तो इसी तरह से चम्मच प्लास्टिक का यूज़ करें, स्टील का बिल्कुल नहीं यूज़ करें। और इस तरह के जार में भी जो ढक्कन देखिए, इस तरह के लोहे के जो दिए होते हैं ढक्कन तो वो भी आप ऐसे डायरेक्ट अगर नमक में लगाते हैं ना तो धीरे धीरे कुछ समय बाद ना इसका ढक्कन गल जाता है, पूरा ख़राब हो जाता है। तो उसमें इस तरह से पन्नी लगा के रखें ताकि इसका ढक्कन ख़राब ना हो। और नेक्स्ट tips है किचन में प्लेटफॉर्म पे जब हम लोग का काम करते हैं ना तो कभी तेल, घी इस तरह से गिरते ही रहते हैं और फिर उसको क्लीन करने के लिए पूरा अच्छे से फिर साबुन का यूज़ करो या सर्फ का यूज़ करो, फिर कपड़े से अच्छे से पोंछो तो बहुत काम बढ़ जाता है अगर गिर जाता है तो। तो कभी आपके यहाँ अगर गिर जाए ना, मैं इस तरह से आपको गिरा के दिखा रही हूँ कि अगर कभी किचन में गिर जाए तो उसको आप मतलब इस तरह से साबुन से या किसी चीज़ से नहीं साफ़ करिए। जब गिर जाए तो उसमें थोड़ा सा आटा जो गेहूँ का रहता है हमारे घर में तो उसमें डाल दे थोड़ी देर और उसके बाद ये इस तरह से पेपर लेके और अच्छे से उसमें घिस घिस के चारों तरफ़ से अच्छे से और फिर उठा लें तो पूरा जितना ऑयल है ना सब आटे में सोख के चला आएगा और इससे जगह में फैलेगा भी नहीं और काम भी नहीं बढ़ेगा, जो बहुत ज़्यादा क्लीनिंग का हो जाता है अगर कभी गिर जाता है तो। तो इस तरह से देखिए पेपर से अच्छे से करके दिखा रहे हैं आपको। दूसरा पेपर लेके और फिर अच्छे से क्लीन कर लिए। तो देखिए बिल्कुल प्लेटफॉर्म पे लग नहीं रहा है कि जैसे ऑयल गिरा था। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये tips पसंद आई होगी। और नेक्स्ट फिर से इस तरह के बैग को लेके है कि जब इस तरह से बैग रहता है ना तो इसको झोला जो मिल जाता है तो उसको फेंकिए नहीं। और देखिए इसको इस तरह से होल कर लेंगे तो मतलब ज़्यादा में होल कर लीजिए और उसको आप अपने किचन में यूज़ करिए ना तो ये देखने में भी अच्छा लगता है और कुछ समय यूज़ करिए फिर अगर अगला आ जा, दूसरा आ जाता है तो इसका अगर कलर डाउन हो जाता है तो फिर दूसरा चेंज कर लीजिए। तो इससे किचन की क्लीनिंग भी होती रहती है और ये बैग भी यूज़ हो जाता है जो हम लोग रखे रहते हैं कि कभी यूज़ करेंगे यूज़ करेंगे। देखिए अभी पूरे में होल कर लिए हैं। और अब इसमें रखेंगे आलू हो, प्याज हो, जिसको लगता है ना कि थोड़े से हवा वाले जगह पे रखना चाहिए तो इस तरह के बैग में अगर आप इस तरह से होल बना देते हैं तो इसमें आलू, प्याज जो भी रखना हो, इस तरह की चीज़ें आप रख के और कहीं आप टांग दीजिए या फिर कहीं इसको फोल्ड करके रख दीजिए, जैसे भी आपको मतलब लगे, लेकिन एक ये है कि ये भी यूज़ हो गया।
और देखने में भी मतलब किचन में आलू प्याज इस तरह से कहीं दिख भी नहीं रहा है तो जगह भी कम लगेगा। और नेक्स्ट है बरसात में ये बहुत ही ज़रूरी है, ये आप अपने घरों में ज़रूर करिए। जैसे इस तरह से देखिए दरवाजे के जहाँ बारिश होती है ना तो बरसात में बरसाती कीड़े बहुत सारे कई तरह के आ जाते हैं, तो उसके लिए बहुत ही यूज़फुल है ये। मैं मेरे घर में जैसे बाढ़ आता है ना तो मेरे घर में नहीं आता, लेकिन नीचे जो पानी भर जाता है तो बहुत सारे कीड़े परेशान करते हैं। जो मिट्टी में से केचुआ निकलता है ना, वो भी बहुत सारे घर में चले आते हैं। तो मैं उसमें आजमाई हूँ, वो आपके साथ ये शेयर कर रही हूँ कि इस तरह से नमक को लेके कोई भी चीज़ बाहर से मंगा के ज़रूरत नहीं है। जब उस समय मुझे समझ में नहीं आ रहा था ना कि मैं क्या करूँ, बहुत सारे केचुआ आ रहे थे, तो इसी तरह से मैं पूरा दरवाजे मतलब जहाँ से पानी था, पानी के ऊपर मतलब मैं इस तरह से लगा दी थी, तो जिससे ना वो मतलब नमक जब टच करते थे तो तुरंत पानी में चले जाते थे। बिल्कुल नमक उनको पसंद नहीं आता था, तो मतलब तेज़ उसका जैसे जो उनके बदन पे पड़ता है ना तो छनछनाने लगता है, तो इससे बिल्कुल कीड़ा नहीं आता है। और नेक्स्ट ये tips मैं एक बार और शेयर करी हूँ सिंक को लेके। इसमें जब हम बर्तन धुलते हैं ना तो चाहे हम लोग कितना भी बचाएं, कोशिश करें कि इसमें कुछ ना जाए, लेकिन थोड़ा बहुत तो चला ही जाता है, अनाज हो जो भी खाने पीने का रहता है। तो उससे क्या होता है, जब उसका पाइप जाम हो जाता है तो ये जो घर में बेकिंग सोडा रखा रहता है ना, उसको डाल के और विनेगर को बस डाल दीजिए और उसका वर्क देखिए, खुद आप देख रहे हैं कितना ज़्यादा बबल्स निकल रहे हैं इसमें से। और उसके बाद इसमें पानी, थोड़ा सा गुनगुना पानी डाल दीजिए, जिससे पाइप में ना, और फिर उसके बाद बहुत ज़्यादा पानी डाल दीजिए, जिससे जो भी पाइप से फूल गए हैं वो निकल जाएंगे पूरे गंदगी। और नेक्स्ट tips है, ये तो हम सभी का प्रॉब्लम है, किसके किसको मतलब होता है कि वॉशिंग मशीन में जब कपड़ा धुलते हैं ना तो इस तरह के कॉलर हो या हाथ पे जो रहता है मोरी, वहाँ पे जैसे क्लीन ही नहीं होता है, गंदगी लगी ही रहती है, तो उसके लिए बहुत ही बढ़िया आज ये tips मैं बता रही हूँ। तो अगर आप लोगों के भी वॉशिंग, मुझे तो लगता है मेरे वॉशिंग मशीन में प्रॉब्लम है, लेकिन मैं कई लोगों से बात करी ना तो सब लोग बोलते हैं नहीं ये क्लीन नहीं होता है। उसके लिए बहुत ही बढ़िया है कि आप शैम्पू लेके जहाँ भी आपको लगे ना कि ज़्यादा गंदगी है वहाँ पे शैम्पू लेके, और इसको कुछ रगड़ना भी नहीं है, बस मिला दीजिए बराबर, जहाँ भी इस तरह से देखिए कॉलर में अच्छे से बस मिला के और फिर इसको मशीन में धुलने के लिए डाल दीजिए। तो इससे आप खुद देखेंगे ना कि जहाँ भी ज़्यादा गंदगी दिख रही थी आपको कॉलर में, आ, बाजू वाले में, सब साफ बहुत अच्छे से इस तरह से क्लीन हो जाता है। तो मैं इसी तरह से करके और फिर मशीन में डाल देती हूँ। तो उम्मीद करती हूँ आज की मेरी सारी tips आपको पसंद आई होगी। कौन सी tips आपको बहुत ज़्यादा अच्छी लगी या कौन सी tips आप अपने घर में भी करते हैं, मुझे कमेंट करके बताइएगा। और वीडियो अगर पसंद आई होगी तो लाइक, चैनल पे पहली बार आए हों तो सब्सक्राइब और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।